नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई हर प्रकार की जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जानकारी ऐसी कि जिस पर यदि आप अमल करते हैं तो उसका प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं। जानकारी है रत्न शास्त्र से संबंधित। आज हम आप लोगों को बताएँगे मंगल ग्रह के रत्न मूँगा के बारे में। मूँगा जैसे कि कैप्सूल भी होता है, मूँगा जो हम लाल मूँगा या सिंदूरी कलर का मूँगा हम पहनते हैं, धारण करते हैं, कैप्सूल में भी आता है, त्रिकोण में भी आता है, ओवल शेप में भी आता है। लेकिन इसके अतिरिक्त जो लाल मूँगा होता है वह डमरू मूँगा शेप में भी आता है, जिसे डमरू मूँगा कहा जाता है। डमरू यानी जैसे शिव जी का जो डमरू होता था उस तरीके का भी मूँगा होता है। यह मूँगा किन परिस्थितियों में लाभ देता है, कैसे क्या-क्या लाभ देता है, इसके बारे में हम आपको बताएँगे। सबसे पहले आपको हम डमरू मूँगा दिखाते हैं। इसे कहा जाता है डमरू मूँगा। इसके बीच में छेद होता है और ये इस तरीके का बड़ा होता है। आप देख रहे होंगे ये है डमरू मूँगा, बीच में छेद है और बिल्कुल ओरिजिनल मूँगा है जो समुद्र के अंदर, नदी के अंदर की जड़ी से निकलकर बनाया जाता है। तो इसे वैसे गले में धारण किया जाता है, मंगलवार के दिन धारण किया जाता है, लाल धागे में धारण किया जाता है या सोने आदि में भी इसे धारण करने का प्रावधान है। मूँगा एक ऐसा रत्न है जो हमें पराक्रम वृद्धि करता है। पहली बात, हमारी जो हिम्मत टूट जाती है, बिल्कुल हम नीरस हो जाते हैं, आलसी हो जाते हैं, हमारे अंदर एक जोश उत्पन्न करता है मूँगा। और दूसरा, यह शत्रु बाधा का भी शमन करता है, क्योंकि मंगल को सेनापति का दर्जा दिया गया है। तो कहीं कोई शत्रु बाधा है तो उसको भी दूर करता है, यानी कि पराक्रम वृद्धि, हमारी हिम्मत में वृद्धि करता है, आलस का शमन करता है। इसके अतिरिक्त यदि हमें खून से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, शरीर में किसी प्रकार की बाहरी त्वचा संबंधित कोई प्रॉब्लम है, लाल दाने आदि आ रहे हैं, बिल्कुल चेहरा लाल हो जा रहा है, शरीर लाल हो जा रहा है, वहां पर भी मूँगा हमें लाभ देता है। तो मूँगा कैप्सूल में भी होता है, त्रिकोण में भी होता है, ओवल में भी होता है। ये तो सर्वविदित है, लोग जन्म पत्रिका में मंगल ग्रह की स्थिति कहाँ पर बैठा है उस आधार पर आप लोगों को बताते हैं कि आपको कैप्सूल मूँगा लगेगा, आपको त्रिकोण लगेगा, आपको ओवल लगेगा। लेकिन साथ ही साथ ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि डमरू मूँगा किन परिस्थितियों में पहनना चाहिए और यह कभी भी खराब फल नहीं दे सकता है, क्योंकि यह शिव से संबंधित है।
और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह चंद्रमा के साथ अगर मंगल बैठ जाता है तो इसे आँख बंद करके पहनना चाहिए। यदि चंद्र मंगल की युति हो, भले ही वो किसी भाव में हो, वो अष्टम में क्यों न बनी हो, वो द्वादश में क्यों न बनी हो, वो छठे स्थान पर क्यों न बनी हो, वो कर्क राशि में क्यों न बनी हो, क्योंकि कर्क में चंद्रमा तो स्वग्रही हो जाता है, मंगल नीचस्थ हो जाता है, और कर्क राशि छठे स्थान पर क्यों न बनी हो, अष्टम स्थान पर क्यों न बनी हो, द्वादश स्थान पर क्यों न बनी हो, या दूसरे स्थान पर क्यों न बनी हो, आँख मूंद कर मंगलवार के दिन इसे सिद्ध करके लाल धागे में या जो पैसे वाले लोग हैं सोने की चैन में धारण कर सकते हैं इस डमरू मूंगे को। या हमने अपने लिए विशेष तौर पर मंगाया है, बड़ी मशक्कत के बाद यह हमें प्राप्त हुआ है। लाल धागे में हमने पहनने का विचार किया है क्योंकि मेष नाम से हमारी मेष राशि है और वैसे लग्नेश भी हमारे मंगल हैं, तो इसलिए हमने, क्योंकि आज तक हमने कभी Monga नहीं धारण किया है। आपने देखा होगा, आपने हर रत्न देखा होगा हमारे हाथ में, लेकिन कभी Monga नहीं देखा। Monga मैं पहनने की शौक से नहीं, सिर्फ गले में धारण करने की शौक से हमने इसे मंगाया, तो इसके बारे में हमने जानकारी अर्जन की। तो जानकारी में सबसे महत्वपूर्ण बात यही आई कि चंद्रमा और मंगल की यदि युति है, क्योंकि डमरू क्या है, भगवान भोलेनाथ का प्रिय है और चंद्रमा जो है भोलेनाथ के मस्तक में बैठते हैं। जब शिव तांडव करते हैं तो डमरू काफी बजाते हैं। तो ये सोच लीजिए कि अगर कोई बाधा है तो वो दूर होगी ही होगी। तो इसलिए जब चंद्र मंगल की युति हो तो वहाँ पर को आँख मूंद कर डमरू मूँगा पहनना चाहिए। इसके अतिरिक्त लग्न में मंगल हो, चतुर्थ में मंगल हो, यानी कि केंद्र के अंदर और त्रिकोण में, लग्न में मंगल हो, चतुर्थ में मंगल हो, सप्तम में मंगल हो, दसम में मंगल हो, तो भी आँख मूंद कर डमरू मूँगा आप गले में धारण कर सकते हैं। इसके अलावा त्रिकोण, लग्न तो त्रिकोण में आ गया, इसके अलावा लग्न तो हुआ ही हुआ, पंचम भाव भाग्य भाव में भी यदि मंगल हो तो डमरू मूँगा आप धारण कर सकते हैं। और इसके अतिरिक्त मंगल यदि कहीं पर को अच्छी स्थिति में है, मकर का मंगल मान के चलिए, यहाँ पर को बैठा है आपका द्वादश भाव में बैठा है, दूसरे भाव में बैठा है या छठे अष्टम में बैठा है, कोई दिक्कत नहीं है गले में डमरू मूँगा धारण करने में। बाकी और मूंगे में तो हम कहेंगे कि भाई इसको कदापि धारण ना करें, इसका नेगेटिव इफेक्ट रहेगा। लेकिन डमरू मूंगे के लिए ऐसा कहीं पर को नहीं बताया गया, इसे आराम से आप धारण कर सकते हैं और इसका चमत्कारिक प्रतिफल आपको प्राप्त होगा ही होगा, इस बात की आप 100% गारंटी समझे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यह मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। यदि आप लोगों को मिलता है, कहीं पर प्राप्त हो रहा है, तो इसके जो कैरेट हैं वो अपनी पत्रिका में एक बार गणना करवा लीजिए कि क्या जितने कैरेट में यह मिल रहा है, क्या हमारी जन्म पत्रिका में यह उचित है। अन्यथा अपनी जन्म पत्रिका को किसी योग्य ज्योतिषी, अच्छे ज्योतिषी जो गणितज्ञ होते हैं, उनसे गणना करना के, करने के पश्चात यह पता लगा लीजिए कि आपको कितने कैरेट तक का Monga जा सकता है आगे को। Monga तो आपको 80-90 कैरेट तक भी चला जाएगा। तो उसमें कौन सा आपके लिए कैरेट निकल रहा है, कितना कैरेट निकल रहा है, उस कैरेट में यदि डमरू मूंगा आपको मिल जाता है तो समझ लीजिए ये एक ऐसी मणि है जो जीवन पर्यंत आप पहन सकते हैं। बस जन्म पत्रिका में थोड़ा मंगल ग्रह की स्थिति को एक बार क्लियर अवश्य कर लीजिए, चंद्र ग्रह की स्थिति को अवश्य कर लीजिए। एक दूसरे के सामने भी ये बैठे हो तो भी डमरू मूंगा आप पहन सकते हैं। मंगल की अपने स्थान से चतुर्थ, सप्तम, अष्टम पूर्ण दृष्टि मानी जाती है। यदि मंगल से चौथे स्थान पर चंद्रमा है, सप्तम में चंद्रमा तो हुए ही हुए, अष्ट और छोटे अष्टम में लग चौथे, सातवीं, आठवीं दृष्टि पूर्ण मानी जाती है। आठवें स्थान पर भी मंगल से यदि चंद्रमा है, आंख बंद करके डमरू मूंगा आप पहन सकते हैं। यदि मंगल उच्च का हो और स्वग्रही होके बली हो रहा हो तो छठे, आठवें, द्वादश स्थान पे भी अगर मंगल हो तो डमरू मूंगा आप पहन सकते हैं। बस मैंने एक चीज बताई आपको, ये थोड़ा सा मिलना दुर्लभ होता है, मिलता है, सुलभ है, थोड़ा प्रयास करना पड़ता है। ज्वेलर्सों के पास मिल सकता है, रत्न केंद्र वालों के पास मिल सकता है, और भी कई वगैरह वगैरह लोग रहते हैं जो आते हैं इधर उधर देने के लिए। जैसे कोई बड़े अच्छे संत भी होते हैं, संत लोग भी इसको रखते हैं, अपने भक्तों को देते हैं, तो उन लोगों से भी आप संपर्क करके प्राप्त कर सकते हैं। बस बात यह है कि इसको कितने कैरेट में पहनना है, इस चीज़ का निर्णय आपकी जन्म पत्रिका करती है। लोग कहते हैं कि हमारा साठ के जी वजन है, हमारा नब्बे के जी वजन है। अरे वजन तो कम भी हो जाएगा, आप डाइटिंग पे जाएंगे, ज़्यादा खाएंगे तो बढ़ जाएगा। तो वजन कोई मापक नहीं होता है रत्न धारण में, इस बात को आप हमेशा ध्यान में रखिएगा। उम्र के हिसाब से भी उम्र बढ़ जाती है। मान के चले कोई चालीस के अंक में चल रहा है, चालीस, इकतालीस, बयालीस में, ऐसा नहीं है कि वो सवा चार कैरेट या साढ़े चार कैरेट या पौने या चार कैरेट से पाँच के बीच में पहने, ये कोई मापक नहीं होता है। उम्र तो एक एक दिन बढ़ रही है। मान के चलिए कि आपने पहना लाइफ टाइम स्टोन है, पचास हो गए तो फिर क्या हो, तो बेकार चला गया। तो मापक होता है जन्म कुंडली में स्थित ग्रह की स्थिति, जहां पर वो स्थित है तो वहां पे गणना करनी पड़ती है कि ये कितनी दूरी पर है, लग्न से कितनी दूरी पर है, या चंद्रमा से कितनी दूरी पे है, या कारक ग्रह जो है जन्म कुंडली का नंबर वन, वहां से यह कितनी दूरी पर है, कितने अंश, कितने खाने आगे है। इस तरीके से गणना करने के पश्चात कैरेट निकलता है। उस कैरेट में यदि आप रत्न धारण करते हैं, लाइफ टाइम आपके लिए वो मिलता है आपको, और वो ही सब पूर्ण फलदायी माना जाता है। हम विगत बाईस तेईस सालों से लोगों को बता रहे हैं और लगभग ये मान के चलिए कि छह साल से तो लगातार यूट्यूब पे हमारा कार्य चल रहा है, वेबसाइट पे कार्य चल रहा है, प्रतिदिन कई कंसल्टेशन हमारे पास रहते हैं, हम बताते हैं उनको, और आज तक किसी व्यक्ति ने यह नहीं कहा कि हमें इसका कोई नेगेटिव इफेक्ट हुआ। लोग बस यही कहते हैं कि गुरुजी अभी तक नहीं हुआ है, थोड़ा दो महीने हो गए हैं। तो हम उनसे कहते हैं कि देखिए एक सौ आठ दिन का समय दीजिए, सवा तीन महीने का, एक सौ आठ की माला होती है, वहाँ पर से रत्न अपने आप ही धीरे धीरे फल देना शुरू करता है। और ऐसा भी नहीं है कि अगर आज रत्न फल नहीं दे रहा है, कभी-कभी ऐसा भी होता है, तो वो कई हमारे अरिष्ट फलों का समन भी तो कर रहा है, हम इस चीज को भी नहीं समझते हैं।
तो दोनों चीज़ें देखनी पड़ती है। तो हम उम्मीद करेंगे कि अगर यदि आपको डमरू मूंगा मिले तो मंगल ग्रह की स्थिति किसी अच्छे ज्योतिषी से दिखवाइए और डमरू मूंगे को धारण करिए। तो ये बहुत ज़बरदस्त रत्न है। हम जो अच्छे रत्न होते हैं, विशेष रत्न होते हैं, उनके बारे में हम आप लोगों के लिए लाते रहते हैं। जैसे कि आप जानते ही हैं कि हम फिरोजा के बारे में, वाइट मूंगा, सफ़ेद मूंगा बहुत पावरफुल रत्न है, वाइट कोरल जिसे कहा जाता है, सफ़ेद मूंगा, उसके बारे में हम आप लोगों के लिए जानकारी लाते हैं। गोमेद राहु के रत्न के बारे में, जिनके बारे में बड़े-बड़े ज्योतिषी बताने में थोड़ा हिचक खाते हैं, उसके बारे में हम आपको बताते हैं। केतु ग्रह के रत्न लहसुनिया के बारे में, जो कि अकस्मात ही व्यक्ति को बुलंदियों में पहुंचा देता है, उसके बारे में हम जानकारी आप लोगों के लिए लेकर आते हैं, जबकि अच्छे-अच्छे ज्योतिषी नहीं बताते हैं, हिचकते हैं। लेकिन हमने आज तक सबसे ज़्यादा इन्हीं चार रत्नों को लोगों को बताया है, लोगों ने धारण किया है। और भी रत्नों को बताते हैं, जो भाई जो जन्म पत्रिका में लगेगा उसी को तो हम बताएंगे, तो लोगों को लाभ। बस बात यह है कि आप भी हमसे नहीं किसी अच्छे ज्योतिषी से विचार विमर्श करके रत्न धारण करिए। भगवान विष्णु को भी रत्न धातम कहा गया है। जब भगवान रत्न धारण कर सकते हैं, हम तो आम मनुष्य हैं, तो एक रत्न अवश्य ही पहनना चाहिए। आज एक कमेंट बॉक्स में मैं देख रहा था, किसी वीडियो पे किसी व्यक्ति ने कहा था कि गुरुजी आपने चार-चार रत्न पहने हुए। तो ऐसा है, रत्न एक ही बहुत अच्छा फायदा दे सकता है। जैसे मुझे फिरोजा ने दिया, आज भी मैं बाएं हाथ में पहन रहा हूँ इसे, लेकिन पहले मैं अंगूठे में पहनता था। जो लोग मुझे पहले से देखते हैं वो जो जानते हैं, मैं इसमें भी पहनता था और कभी दो दो तीन तीन फिरोजा पहनता था। लेकिन आज गुरु की महादशा है, चल रही है, तो मैं पुखराज पहनता हूँ, व्हाइट कोरल पहनता हूँ राइट हैंड में, क्योंकि ये चार ग्रहों से रिलेटेड है। यहाँ पर को मैं नीली पहनता हूँ बीच वाली अंगुली में, क्योंकि बहुत अच्छी पावरफुल नीली है। और दूसरा फिरोजा मैं पुनः पहन रहा हूँ। बीच में कुछ समय जब गुरु में गुरु का लगातार बड़ा अंश चल रहे थे, अब तो जाता जाता गुरु है, तो मैंने फिरोजा पहनना शुरू कर दिया और बहुत अच्छा लाभ मिल रहा है, स्वास्थ्य लाभ मिल रहा है, मानसिक लाभ मिल रहा है, कार्य करने का मन कर रहा है। नहीं तो बीच में एक समय पे लगातार फोनों से मैं बड़ा परेशान भी हो गया था। लगातार फोन आते हैं, एक दिन में कुछ भी नहीं तो पचास साठ कॉलें आती हैं, जिसमें से दस बार तो कंसल्टेशन ही रहते हैं। तो एक बार मन ऊब जैसा गया था, लेकिन पुनः क्योंकि गुरु में गुरु ज़्यादा हावी हो गए थे, क्योंकि अध्ययन की ओर ज़्यादा रुचि हो रही थी कि कुछ नई चीज़ें सीखें, नई चीज़ें सीखें, तो लोगों का काम करने का मन नहीं कर रहा था। आज बैलेंस है, जब गुरु धीरे धीरे अब जा रहा है, उसकी अंतर्दशा कम होते जा रही है, अब कुछ ही बची हुई है अंतर्दशा, अब आचम भौरा ब्री, अब शनि की अंतर्दशा आएगी, तो तब अब फिरोजा ने बिल्कुल बैलेंस कर दिया है। अध्ययन का भी मन कर रहा है और लोगों का कार्य करने का मन कर रहा है। यूट्यूब में बीच में आपने देखा कि स्वास्थ्य बाधा आई थी, तो एपिसोड नहीं बना पा रहे थे, कभी-कभी बीच-बीच में गैप हो जा रहा है। पहले तो बहुत लंबा गैप हो रहा था, अब गैप भी नहीं है। कभी किसी कारणवश, कभी क्योंकि विद्युत बिजली नहीं रहती है, क्योंकि पहाड़ में हम लोग रहते हैं, कभी कोई समस्या आ जाती है, तो इस कारण से कभी हम एपिसोड नहीं बना पाते। लेकिन अभी एपिसोड बनाने का मन कर रहा है, वेबसाइट में डेली के लिंक डालने का मन कर रहा है, तो चीज़ें इस तरीके से बनती है। एक जोश उत्पन्न करते हैं रत्न। तो ज़रूरी नहीं कि हम एक रत्न फायदा देता है, लेकिन अगर उसके साथ कारक रत्न हमारे पास हैं, अगर हम धारण करना चाहें, अब हम तो ज्योतिषी हैं, हमें तो पता है हम धारण कर सकते हैं, चार क्या हम पांच भी, अब लाल मूंगा हमने बनवाया है, इसे हम अवश्य ही गले में धारण करेंगे। वैसे हम मोती की माला अवश्य ही अपने पास पहनते हैं, और इसके अलावा रुद्राक्ष की माला हमारे पास अवश्य ही रहती है। इससे पहले सुनहला आदि की मालाएं भी थी, किंतु हमने वह उतार दी क्योंकि ज़्यादा ही बल बढ़ गया था। तो ये चीज़ें रहती है क्योंकि हम लोग ज्योतिषी हैं तो हम इस विषय पे अच्छी जानकारी रखते हैं, लेकिन आप लोगों के लिए हम ज़्यादा आप लोगों को दबाव में नहीं लाते हैं और ज़्यादा आप लोगों का खर्चा भी हम नहीं करवाना चाहते। तब कहते हैं कि एक रत्न जो कारक रत्न होता है अपनी जन्म कुंडली का, उसे अपने हाथ में आप अवश्य ही पहने। इसके बाद बाकी आपकी इच्छा है, अगर आप इसके अतिरिक्त भी रत्न पहनना चाहते हैं तो तीन या चार रत्न व्यक्ति की जन्म कुंडली से निकलते ही निकलते हैं, किसी के ज़्यादा भी निकल सकते हैं, तो उन्हें जरूर धारण करना चाहिए। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात है कि उसका कैरेट जो हो, जो भार हो, वो बिल्कुल सटीक है, तो गारंटी मानिए आप, आपको रत्न कभी भी गलत फल नहीं देगा और आपको शुभ फल ही वह देगा। तो अब बोलते बोलते तो काफ़ी चीज़ें हम बोल जाएंगे। तो फिलहाल डमरू मूंगे से संबंधित किसी को जानकारी चाहिए होगी तो आप हमें बेहिचक फ़ोन कर सकते हैं। नीचे पे हमारे नंबर दिए रहते हैं, नीचे पे क्या हर एपिसोड पे हमारा नंबर दिया रहता है। ये कॉलिंग नंबर रहते हैं, व्हाट्सअप नंबर नहीं रहते हैं, क्योंकि व्हाट्सअप नंबर में एक दिन पहले जब हमारे स्टार्टिंग में व्हाट्सअप नंबर चलता था तो पाँच पाँच छः छः हज़ार मैसेज आ जाते थे। जिन लोगों का कार्य होता था उनके नंबर हमें नहीं मिलते थे, तो हमने व्हाट्सअप बंद कर दिया। सिर्फ कॉलिंग पे ये नंबर चलते हैं और जिसको पत्रिका आदि दिखानी होती है तो उन्हीं को हम व्हाट्सअप नंबर देते हैं, ताकि हमें भी अनावश्यक दबाव ना झेलना पड़े, दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। तो संबंधित जानकारी यदि आपको पसंद आई तो ज़रूर आगे बढ़ाकर आप शेयर कर सकते हैं, आपकी मर्जी पे निर्भर है। और संबंधित एपिसोड से कोई जानकारी आपको प्राप्त करनी हो, कोई चीज़ आपकी समझ में नहीं आई हो, हो सकता है कुछ चीज़ें व्यक्ति कहीं पर कंफ्यूज भी हो जाता है कि यार मुझे यहाँ पर पहनना चाहिए, नहीं पहनना चाहिए, उसके लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपको जितना संभव हो सके आपको बताने का प्रयास करेंगे। यदि फिर कुंडली विश्लेषण में बताने का होगा, कहीं कहीं टिपिकल स्थिति होगी तो वहाँ पर को तो फिर कुंडली विश्लेषण ही आप हमसे कराएं या किसी और से कराएं, वहाँ पर को आप करवा सकते हैं। फिलहाल सामान्य इस एपिसोड से संबंधित कहीं पर को कोई कंफ्यूज हो तो नंबर नीचे पे है, आप हमें कॉल कर सकते हैं।
तो नए लोगों से हमेशा आग्रह रहता है, अगर कोई पहली बार देख रहा हो, पुराने लोग तो लगातार देखते हैं, अगर यदि कोई पहली बार देख रहा हो तो Gayatri jyotish Kendra से जरूर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऐसी ही बहुत अच्छी अच्छी जानकारियां समय समय पर आप लोगों को मिलती रहेंगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।